Hello guys, welcome back to my channel. तो आज के वीडियो में मैं आपको सिर्फ तीन डॉट से सूट पूरा बनाने बताने वाली हूँ। तो आप इस तीन डॉट से सूट को बना सकते हैं। अगर आपको सिलाई नहीं भी आती है तब भी आप इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने क्या किया है, अपने कपड़े को फोर फोल्ड करके रख लिया है और सूट को अपने उसके ऊपर उल्टा करके रख दिया है। आपको सीधा नहीं रखना है, उल्टा करके रखना है। तो जहाँ तक मैं ये चौक लगा रही हूँ वहाँ तक ये कपड़ा फोर फोल्ड है। तो ये देखिए जो मेरी तरफ का साइड है वो फोल्डेड साइड है और आपको इसी तरह से अपने कपड़े को फोर फोल्ड करके रख लेना है और थोड़ा सा एक या दो इंच बढ़ा के रखिएगा जिससे आपको बाद में कोई दिक्कत ना हो। लंबाई आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए, जितनी भी आपकी लंबाई है उससे एक इंच आपको नीचे की तरफ एक्स्ट्रा लेना है। अब यहाँ पे देखिए ऊपर की तरफ हम यहाँ पे आधा इंच हम यहाँ पे ऊपर शोल्डर के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए जो ऊपर का हमारा सिलाई मार्जिन है ना, तो ये भी इसी में आ जाएगा। तो इसीलिए हमने यहाँ पे आधा इंच ऊपर शोल्डर के लिए छोड़ा है। और जहाँ तक हमारा शोल्डर का नाप है तो देखिए शोल्डर हमारा यहाँ पे साढ़े सात इंच से हमें यहाँ पे गोलाई दिख रही है। तो यहाँ पे हम देखिए साढ़े सात इंच पे इस तरह से निशान लगा लेंगे। तो जितना भी हमारा शोल्डर है देखिए मैंने उसी पे निशान लगा लिया। अब यहाँ पे देखिए नीचे की तरफ जहाँ तक आपकी इसमें सिलाई लगी है वहाँ तक आपको निशान लगा लेना है और जहाँ से ओपन है वहाँ से आपको छोड़ देना है। तो इसी तरह देखिए मैंने यहाँ पे निशान लगा लिया। आप यहाँ देखिए मेरा कपड़ा थोड़ा सा जहाँ पे मेरी फिटिंग का निशान था तो मैंने वहाँ पे सिलाई को ऐसे दबाते हुए फिटिंग के निशान पे इस तरह से फिटिंग का निशान लगा लिया। तो ये देखिए फिटिंग का निशान है, इस बात का आपको ध्यान देना है। और जो हमारा मतलब दो इंच का जो मार्जिन छोड़ेंगे वो हम बाहर की तरफ रखेंगे, आपको उसे कट नहीं करना है। तो यहाँ पे देखिए हम यहाँ पे शोल्डर का भी निशान लगा ले रहे हैं कि हमारा गला कितने पे है। तो जस्ट उसके बगल से मैंने निशान लगाया है। तो ये देखिए हमारा शोल्डर की मार्किंग हो गई। आपको बस इसी तरह से निशान लेना है और आपका सूट कटिंग हो जाएगी। तो आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने शोल्डर का दोनों तरफ से निशान लगा दिया। अब हम अपने सूट को हटा लेंगे, हमारी मार्किंग कंप्लीट हो गई। तो इसी तरह से आपको अपने निशान लगाने, देखिए कितने कम डॉट में पूरे suit ki cutting मैंने यहाँ पे करके आपको दिखा दी। तो यहाँ पे देखिए साढ़े सात इंच पे हम यहाँ पे इस तरह से निशान लगा लेंगे और यहाँ पे एक बॉक्स बना लेंगे। तो ये देखिए हमारा एक बॉक्स बन के तैयार हो गया। आप देखिए तीन इंच ऊपर से हम इसको मार्क करेंगे, तीन इंच तक हम यहाँ पे कोई गोलाई नहीं देंगे, तीन इंच के बाद हम गोलाई देना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने तीन इंच के बाद गोलाई देना स्टार्ट किया और यहाँ पे मैंने आर्म होल की शेप लगा दिया। अब क्या करना है आपको, अब हम इस तीनों डॉट को मिला देंगे, कमर का डॉट, ब्रेस्ट का डॉट, इसको। तो ये हमारी फिटिंग का निशान है। तो आपको इसी तरह से इसकी फिटिंग लगा लेनी है, लेकिन हमेशा ध्यान देना है कपड़े को उल्टा करके ही रखना है। अगर आप सीधा रखेंगे तो आपको मार्जिन का पता नहीं चलेगा। अब यहाँ पे हम इसकी कटिंग स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और आप कमेंट करके मुझे कुछ भी पूछ सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पे ऊपर की तरफ जो कटिंग थी वो मैंने यहाँ पे कर दी है।
अब यहाँ पे देखिए नीचे की तरफ जो कटिंग है हम सीधे इसको स्ट्रेट करते हुए चले जाएंगे। यहाँ पे आपको कोई भी शेप नहीं लगानी है। यहाँ पे हमने पूरी कटिंग कर ली है। अब यहाँ पे देखिए ऊपर की तरफ जो हमारा फोल्डेड साइड है यहाँ पे आपको सेंटर पे इस तरह से कट लगा देना है, जिससे आपको सेंटर का पता रहेगा, तो आपको नेक बनाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इस तरह आपको सेंटर पे कट लगा देना है और ऊपर से यहाँ पे अब हम इसे यहाँ पे कट कर लेंगे। ये देखिए दोनों पल्ले हमने निकल गए। आगे और फ्रंट और बैक का हम यहाँ पे इसको अलग-अलग कर लेंगे, जिससे हमारा फ्रंट का नेक अलग बनेगा और बैक का नेक आप अलग तरीके से बना सकते हैं। अगर आपने एक साथ नेक कट कर दिया तो फिर आपको फ्रंट और बैक का नेक एक तरह का हो जाएगा। तो हम यहाँ से देखिए एक कपड़ा हटाते हुए एक इसको निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए शोल्डर को पहले मैं डाउन कर लेती हूँ। तो दोनों तरफ से हम यहाँ पे शोल्डर को हाफ इंच नीचे की तरफ डाउन कर ले रहे हैं, जिससे हमारी फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आएगी और गला हमारा उतरेगा नहीं। तो देखिए मैंने एक पार्ट को यहाँ पे अलग कर दिया है। अब मैं इसको सही से कर लूँगी। इसके बाद मैं आप यहाँ पे नेक की भी मार्किंग कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने हाफ इंच इस तरह से इसमें यहाँ पे शेप लगा लिया है। ये फ्रंट का शेप है। इससे क्या होता है, जो आगे का हमारा आर्म होल होता है वहाँ पे आपके झोल नहीं आता है। तो इस तरह से आपको हाफ इंच नीचे की तरफ शेप लगाते हुए इस तरह से यहाँ पे आगे के भी पल्ले पे शेप लगानी है और यहाँ पे अब हम इसे कट कर देंगे। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट पे पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब हम इसे कट करेंगे। ये कपड़ा थोड़ा खिसक रहा है क्योंकि ये बहुत ही चिकना कपड़ा है। तो इस तरह के कपड़ों में आपको पिन लगाना होता है। तो मेरे पास यहाँ पे अभी अवेलेबल नहीं था तो मैंने नहीं लगाया। आप यहाँ पे पहले पिन से इसको सिक्योर कर लीजिए, उसके बाद ही इसे कट करिएगा। अब देखिए यहाँ पे मेरा ये कट हो गया। बिल्कुल ध्यान से आपको यहाँ पे इसे कट करना है। अब यहाँ पे देखिए हमने कपड़े को इस तरह से रख लिया, तो ये हमारा शोल्डर इतना था। तो अब यहाँ पे आप कोई भी नेक ड्रॉ कर सकते हैं। इस तरह से हमारे suit ki cutting कंप्लीट हो गई है। तो इस तरह आप यहाँ पे कोई भी आप नेक ड्रॉ कर सकते हैं और आपकी सूट की फाइनल कटिंग इस तरह से बनके तैयार है।